किसान साथियों, मेरे पशुपालक भाइयों, आज के इस video में हम जानेंगे कि पशु के बच्चे, जब हमारी गाय भैंस बच्चा देती है उसके बच्चे का deworming कैसे करें, कौन सा तरीका है deworming करने का जिससे हमारे पशु के बच्चे का deworming हो जाए और हमारे पशु के बच्चे के सेहत के ऊपर कोई असर भी नहीं पड़े। वैसे तो हम किसान भाई बहुत ज़्यादा डरते हैं, हम अंग्रेजी तरीके से अपने पशु का 10 से 15 दिन, जो 20 दिन एक महीना हुआ है, उसका deworming पेट से कीड़े मारने की दवा नहीं देते हैं, वो भी अंग्रेजी तरीके से। तो आज हम इस video में बहुत ही तगड़ा और बहुत ही चमत्कारी फार्मूला के बारे में बताने वाले हैं, जिसे आप घर पे ही अपने देसी तरीके से, घरेलू तरीके से अपने पशु के बच्चे का deworming कर सकते हैं, पेट से कीड़े ख़त्म कर सकते हैं। जी हाँ किसान साथियों, जब भी हमारे पशु, हमारी गाय भैंस बच्चा देते हैं तो 15 से 1 महीने के बीच में हमारे पशु के बच्चे के पेट में कीड़े पैदा हो जाते हैं और इसके कई पहचान हमें दिखना चालू हो जाती है। तो मैं आपको 2-3 पहचान बता भी देता हूँ। सबसे पहली पहचान है, आपके पशु के calf होते हैं उनका बाल झड़ना स्टार्ट हो जाता है, सेहत डाउन होना चालू हो जाता है और आपके पशु के आंखों में कीचड़ आना चालू हो जाता है। जी हाँ किसान साथियों, ये 3-4 पहचान है जिसे आप पहचान सकते हैं कि हाँ हमारे पशु के बच्चे के पेट में कीड़े की समस्या आ गई है। तो इसका एक शानदार और ज़बरदस्त देसी फार्मूला बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप अपने पशु के बच्चे का deworming कर सकते हैं। तो किसान साथियों, video के अंत तक बने रहिएगा। इसमें मैं दो फार्मूले बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप अपने पशु के बच्चे का देख रेख बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जो सबसे पहला फार्मूला मैं आपको बताऊंगा वो बताऊंगा कि आप अपने पशु के बच्चे के पेट से कीड़े कैसे ख़त्म कर सकते हैं, अपने पशु के बच्चे का deworming कैसे कर सकते हैं। और जो मैं आपको दूसरा फार्मूला बताने वाला हूँ, ये फार्मूला है कि आप अपने पशु के बच्चे की दस्त कैसे ठीक कर सकते हैं। जी हाँ किसान साथियों, ये भी समस्या बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। जब भी पशु के बच्चे जो होते हैं वो ज़्यादा दूध पी लेते हैं, हमारी calf कटरी ज़्यादा दूध पी लेती है तो उनको दस्त होना स्टार्ट हो जाता है, वो बहुत ही पतला पतला जो है गोबर करना चालू कर देते हैं। तो इसके लिए बहुत ही तगड़ा और एक चमत्कारी फार्मूला बताऊंगा जिसकी मदद से आप अपने पशु के बच्चे का दस्त भी ठीक कर सकते हैं और इन दोनों देसी नुस्खों का आपके पशु के ऊपर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। तो चलिए हम जानते हैं सबसे पहले deworming कैसे करें, कौन सी दवा है, किस तरीके से बनाएं, पूरी जानकारी बताएंगे, बहुत ही डिटेल से बताएंगे। तो किसान साथियों, अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आए, हमारी video को पहली बार देख रहे हैं, तो हमसे जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकॉन भी दबाएं ताकि अगले नई जानकारी का video आप तक पहुंच सके और आप एक नई जानकारी का लाभ उठा सकें। तो किसान साथियों नमस्कार, मैं Sonu, स्वागत है आपका आपके चैनल Black Gold Farming पे। तो किसान साथियों, जो सबसे पहला फार्मूला आपको बनाना है उसमें आपको दो चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी। सबसे पहले आपको पान का पत्ता लेना है एक पीस और उसके बाद आपको 10 ग्राम अजवाइन लेना है। इन्हीं दो चीज़ों की मदद से आप एक बहुत ही तगड़ा deworming के लिए दवा बना सकते हैं। तो सबसे पहले आप पान के पत्ते का हल पीस करके कुतरन बना लें, एकदम से छोटा छोटा बारीक काट लें। काटने के बाद आप 200 से लेकर 250 एमएल तक पानी लेना है और उसके बाद आपको अजवाइन 10 ग्राम इसमें डाल देना है। डालने के बाद पूरी अच्छी तरीके से पकाना है। जब पानी की मात्रा 100 एमएल तक रह जाए तब आपको उसको ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद 50 एमएल सुबह और 50 एमएल शाम, दो टाइम आपको अपने पशु के बच्चे को पिलाना है। दोनों पिलाते ही आपके पशु के पेट में जो भी कीड़े की समस्या है वो सभी समस्याएं ख़त्म हो जाएंगी। और किसान साथियों, जो अगली बार अपने पशु का deworming करना है उसे आपको पंद्रह दिन बाद करना है। पंद्रह दिन बाद फिर यही फार्मूला आपको पिलाना है। उसके बाद जब आपका पशु तीन से चार महीने का हो जाए तब आप अपने पशु के बच्चे का deworming अंग्रेजी दवाओं से कर सकते हैं। और जो दूसरा फार्मूला है इसका तो बहुत ही शानदार, बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट देखने को मिलता है। हम खुद अपने घर पे आजमाते हैं, अपने पशु के बच्चे को कई बार हमने दिया है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट इसका देखने को हमें मिला है। तो इस फार्मूले के लिए जब आपके पशु के बच्चे को दस्त की समस्या आ जाए, दूध ज़्यादा पीने की वजह से आपके पशु का बच्चा पतला गोबर कर रहा है, आपको इस फार्मूले को बनाने के लिए लेना है पंद्रह ग्राम जीरा और पाँच ग्राम चीनी और पाँच ग्राम नमक। जी हाँ किसान साथियों, इन्हीं तीन चीज़ों की मदद से आप एक बहुत ही शानदार और बहुत ही ज़बरदस्त देसी दवा बना सकते हैं जिससे आपके पशु के बच्चे की दस्त बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और इसे लेने के बाद सिलबट्टे या मिक्सर मशीन में आप डाल के बारीक पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद आप इसका तीन खुराक बना लें। तीन खुराक बनाने के बाद सुबह, शाम और अगले सुबह तीन टाइम अपने पशु के बच्चे को पिलाएं। बहुत ही बढ़िया से काम करता है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देता है, बहुत ही ज़बरदस्त है। बाकी इस पे हमने वीडियो बना रखा है, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके हमारे चैनल पे देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट इस वीडियो पे आए हैं, बहुत से लोगों ने यूज किया है और बहुत ही शानदार इसका रिजल्ट देखने को मिला है। तो किसान साथियों, उम्मीद करता हूँ ये फार्मूला, ये हमारा देसी नुस्खा आपको अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो हमसे जुड़ने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन भी दबा लें ताकि अगले नई जानकारी का वीडियो आप तक पहुंचे और आप एक और नई जानकारी का लाभ उठा सकें। तो किसान साथियों, इसी के साथ हम इस वीडियो से अलविदा लेते हैं। नमस्कार।